नमस्कार, कैसे हैं आप सब? सो, आज हम लोग CUCET पर बात करेंगे, लेकिन आज मैं <laughs> ये सब बातें नहीं करूंगा कि CUCET का एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, CUCET का सिलेबस क्या होगा, क्या एजम्पशंस हैं। सो एजम्पशंस वाली जो वीडियोस है वो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, आप उन वीडियोस को जाकर देख लीजिए। आज हम उस चीज़ के बारे में बात नहीं करेंगे और वैसे भी CUCET 99% confirmed है, 100% कंफर्म नहीं है। सो, आज मैं आप लोगों से बात करने आया हूं जो CUCET अटेम्प्ट करने वाले हैं, अगर वो होता है तो। और देखिए, आज की जो वीडियो है मेरी वो कोई स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं है, कोई मैंने उसके नोट्स नहीं बनाए हैं। बस मेरा मन था कि मैं कुछ बातें करूं तो मैं यहाँ से चलकर यहाँ आकर बैठ गया और मैं बोलना शुरू कर दिया मैंने। सो, चलिए शुरू करते हैं CUCET के बारे में बात करना। तो देखो, सबसे पहली चीज़ ये है कि मुझे पता है आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो इस चीज़ को लेकर कि एग्ज़ाम होगा या फिर नहीं होगा, होगा तो क्या होगा, नहीं होगा तो क्या होगा। सो मुझे पता है यार आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो। और सिर्फ इसी बार नहीं बल्कि लास्ट ईयर जब मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के एडमिशन्स करवा रहा था, स्टूडेंट्स को इन्फॉर्मेशन दे रहा था, तो उस वक्त भी ये जो अनसर्टेनिटी थी ये बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि स्टूडेंट्स को नहीं पता था कि एडमिशन ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे या फिर हमारा पूरा साल निकल रहा है, हमारे एडमिशन्स क्यों नहीं हो रहे हैं। और अभी तक भी जिन स्टूडेंट्स के लास्ट ईयर एडमिशन हुए थे वो अब तक कॉलेज नहीं जा पाए हैं। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि जो अनसर्टेनिटी होती है वो सिर्फ आपके साथ नहीं है, हर इंसान के साथ है। सो आप टेंशन मत लो, आप एकदम चिल रहो, जो होगा सही होगा, ठीक है। और मुझे ऐसा लगता है कि यार लाइफ के अंदर जब तक अनसर्टेनिटी नहीं है तब तक ये प्रूफ नहीं होता है कि आपकी लाइफ मूव कर रही है। और जब आपकी लाइफ के अंदर अनसर्टेनिटी आती है तभी आपको पता चलता है कि आपकी लाइफ मूव कर रही है, ऐसा मेरा मानना है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये बात समझ नहीं आई होगी, उनके सर के ऊपर से गई होगी, लेकिन <laughs> जिन लोगों को समझ आई है उन्हें पता है कि इस बात का क्या मतलब है। इसके बाद देखो, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये बोलते हैं कि अगर CUCET होता है, Entrance exam होता है तो हमें अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा, हमने प्रिपरेशन नहीं की है। बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं कि मेरिट बेस्ड हुआ तो हमें अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा और एंट्रेंस हो गया तो हमें अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। आप एक सिंपल सी चीज़ ये समझ लीजिए, सिंपल सा फैक्ट आप समझ लीजिए कि अगर आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाई की है तो आपको अच्छा कॉलेज डेफिनेटली मिलेगा, चाहे CUCET हो या फिर ना हो, मेरिट बेस्ड एडमिशन हो या ना हो, आपको अच्छा कॉलेज ज़रूर मिलेगा। और अगर आपने पढ़ाई नहीं की है तो फिर चाहे CUCET हो जाए या फिर मेरिट बेस्ड एडमिशन हो जाए, फिर आपको अच्छा कॉलेज नहीं मिल सकता है। चलो अब एक, एक एस्पेक्ट पर हम, हम लोग और बात करते हैं। अब मान लीजिए कि यार CUCET हो जाता है और आपको अच्छा कॉलेज नहीं मिलता, एक बार के लिए आप मान लीजिए, और मैं अक्सर यही करता हूँ कि जब भी किसी प्रॉब्लम में होता हूँ तो मैं सबसे बुरा जो हो सकता है मैं उस चीज़ के बारे में सोचता हूँ। तो मान लीजिए आपके साथ एक बार सबसे बुरा ये हो जाए कि आपको किसी भी कॉलेज के अंदर एडमिशन ना मिले, मतलब अच्छे कॉलेज के अंदर एडमिशन ना मिले, तो क्या होगा?
तब भी मेरे लिए लाइफ का एक फैक्ट यही है कि कॉलेज जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है आपकी डेस्टिनेशन तक पहुंचने का, वो कोई अल्टीमेट डेस्टिनेशन नहीं है। अगर आपको उस कॉलेज के अंदर एडमिशन नहीं मिला है तो अपना रास्ता चेंज कर दो यार, अपना रास्ता चेंज करके अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंचो। ज़रूरी नहीं है कि आप उसी रास्ते से जाओ। आई होप आपको मेरी बातें कुछ समझ आ रही हैं जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ ये है कि अगर आपने पढ़ाई की है तो आपका अच्छा कॉलेज मिलेगा ही मिलेगा, कोई भी ऐसी ताकत नहीं है भाई जो आपको रोक सकती है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर नहीं भी मिलता है, एक सेकंड के लिए आप मान भी सकते हैं नहीं मिलता है, तो अपने रास्ते को चेंज कर दो अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंचने के लिए, क्योंकि कॉलेज जो है वो सिर्फ एक रास्ता है, वो कोई अल्टीमेट डेस्टिनेशन नहीं है। किसी दूसरे कॉलेज के अंदर एडमिशन लो और अपनी डेस्टिनेशन तक पहुँच जाओ, सिंपल। सो <laughs> तो मुझे लगा था कि यार आज कुछ ऐसी ही हम लोग बातें करेंगे उन स्टूडेंट्स के साथ जो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, और आई होप कि आपको कुछ चीज़ें समझ आई होंगी कि आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है। और आप मुझे एक चीज़ ये बताइए यार कि अगर आपने मान लीजिए आपने बहुत ज़्यादा टेंशन ले ली, तो क्या आप टेंशन ज़्यादा लेने की वजह से आपको CUCET में ज़्यादा मार्क्स मिल जाएंगे, या फिर जिसने टेंशन नहीं ली है उसको एग्जामिनर बोलेगा अबे भाई तू रुक, तूने तूने टेंशन नहीं ली है तो तुझे मार्क्स नहीं मिलेंगे, जिसने टेंशन ली है उसको हम ज़्यादा मार्क्स देंगे। तो ऐसा तो नहीं होने वाला है ना। सो टेंशन लेकर भाई कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। तुम एकदम चिल करो, मस्त रहो, जो होने वाला है वो होकर रहेगा, उसे कोई रोक नहीं सकता है। आप बस क्या कर सकते हैं, आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। अब वही बात आती है किसके लिए प्रिपेयर करें, एंट्रेंस के लिए या फिर बोर्ड्स के लिए। अभी जो आपके सामने दिख रहा है आपको, यानी कि आपके बोर्ड्स, तो आप उसी के लिए प्रिपेयर कीजिए। जैसे ही अनाउंस होता है एंट्रेंस एग्जाम्स का, तो आप उसके लिए प्रिपरेशन शुरू कर देना। सो बस टेंशन मत लो, ठीक है, एकदम चिल करो और लाइफ को मस्त एंजॉय करो आप लोग। और कोई भी अगर प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझे बता सकते हैं, आप लोग कमेंट कर सकते हैं, या फिर या फिर आप कमेंट ही कर सकते हैं <laughs> और हाँ, मुझे इंस्टाग्राम पर बता सकते हैं आप। सो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। हम लोग ऐसे ही रैंडम टॉक्स करते रहेंगे, जब भी मेरा मन करेगा मैं वहाँ से उठकर यहाँ आ जाऊँगा और आप लोगों से बात करूँगा। सो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, आपने मेरी ये फालतू की वीडियो देखी उसके लिए भी शुक्रिया। <laughs>